कैसे हो आपका अपना चैनल स्टैनो एवरी डे आपके लेकर आ रहा है अस्टी की स्पीड से एकसाइज नमबर सोला बहुत आसान तरीके से लिखना गबराना मत बिर्कुल भी पाथ सेक्ट बाद स्टोरी स्टार्ट हो जाएगी स्टार्ट अध्यक्स जी जिस समय पाकिस्तान ने भारत पर हमला किया था उस समय उन्होंने देश की रक्षा के लिए महत्पूर्ण कारिय किया था इसके साथ ही साथ मैं मंत्री महुद्य को यह भी इसमरण दिलाना चाहता हूं की सायद उन्होंने इस पर ध्यान नहीं दिया की इस बार जो रास्तिय पुरुषकार मिले हैं उनमें रेलवे पिरिसाशन को केवल दो ही पिराप्त हुए हैं जब की मैं ऐसा मानता हूँ की हमारी सेना के बाद अगर किसी ने युद्धकाल में सरहाइनिय कारिय किया है तो वे है रेलवे पिरिसाशन अथवा रेलवे करमचारी और अधिकारी हैं इसलिए उनके मनोबल को बनाए रखने के लिए और उनको प्रोध साहित करने के लिए रेल मंतरी को इस बात पर भी ध्यान रखना चाहिए और इसका प्रियास करना चाहिए कि जो भी इस तरह के प्रोध साहान मिले उनमें रेलवे का विशेश ध्यान रखा जाए रेल मंतरी मोहदिये ने अपने वक्तिये में भी रेलवे करमचारियों की पिरसंसा की है या उनको प्रोध साहन दिलाया है लेकिन यह प्रोध साहन शान्ती काल में भी बना रहना चाहिए रेलवे ने युदकाल में जो काम किया वह तो देश की रक्षा का महान उद्देश्य था लेकिन उसके बाद देश के निर्मान में या गरीबी मिटाने के लिए जो युद होता है उसमें भी पिरतिये रेलवे करमचारी का मनोबल उसी तरीके से बना रहे इसके लिए भी रेल मंत्री मोध्य को कुछ कदम उठाने की आवश्यक्ता है मैं ऐसा मानता हूँ कि वह किसी भी तरीके से करे उनका तरीका कुछ भी हो लेकिन उनको यह करना चाहिए कि जितने भी रेलवे करमचारी हैं जो भी रेलवे को मुनाफा हो उसमें वह साजेदार हो चाहे आप उनको बोनस के रूप में कुछ दें चाहे किसी और तरीके से दें लेकिन हर वर्ग के रेलवे करमचारी को मालूम होना चाहिए कि यदि वह देश के निर्माण के संबंध में ठीक तरह से काम करेगा तो उसको पुरुषकार के रूप में या वेतन के अंस के रूप में अपने वेतन के अलावा पैसा मिलेगा इसी पिरकार इस संबंध में मैं एक और सुझाओ देना चाहता हूँ सवतंतरता के बाद रेल पिरिसासन भारत सरकार का पिरिसासन हो गया लेकिन यह लोकसभा एक विसेश उदेश्य को लेकर चुनी गई है यह उस कारियगरम का एक नमूना ही है गांधी जी ने जीवन के सभी पहलों पर पिरिकास डाला था धन को वे संयम से विया करने के हग में थे स्टोब एकसाइज कम्पलीट